गुड आफ्टरनून, नमस्ते, सलाम अलैकुम। आप सब लोगों का इस्तकबाल है, आप सब लोगों का स्वागत है इस Facebook Live में। आ, मेरा नाम यूसुफ सईद है। मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी आवाज़ सुन पा रहे होंगे और मुझे देख पा रहे होंगे। आ, हमारा ये Facebook Live cinema of resistance यानी प्रतिरोध का सिनेमा इसके बारे में है और मेरी फिल्म, मेरी documentary film Khayal Darpan जो हमने इस लॉकडाउन के बीच में सिनेमा इन लॉकडाउन में दिखाने की कोशिश की, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने वो फिल्म देखी होगी। जिन लोगों ने नहीं देखी है वो अभी भी देख सकते हैं, विमियो पर वो फिल्म अवेलेबल है कुछ दिन के लिए। मैं अभी फ़िलहाल इंतज़ार कर रहा हूँ कि और लोग ज्वाइन करें इस Facebook Live पर। एक बार फिर से मैं इंट्रोडक्शन दे देना चाहता हूँ कि ये हम प्रतिरोध का सिनेमा इसके दौरान ये Facebook Live कर रहे हैं और मैं अपनी documentary film Khayal Darpan के बारे में आपसे बात करना चाहता हूँ। आप लोगों के अगर कोई सवाल हैं, अगर आपने वो फिल्म देखी है तो मुझे आप सवाल पूछ सकते हैं कमेंट्स में और उसका मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। मैं अपनी इस फिल्म Khayal Darpan का एक कुछ थोड़ा सा बैकग्राउंड देना चाहूँगा। मैं कोशिश ये करूँगा कि हिंदी, हिंदुस्तानी और अंग्रेज़ी में भी थोड़ा बहुत बात करने की कोशिश करूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोगों में से कुछ लोग हिंदी, हिंदुस्तानी जानने वाले होंगे और कुछ लोग अंग्रेज़ी। So I will also try to answer some of your questions in English if anybody wants. मुझे उम्मीद है कि आप लोग मेरी आवाज़ सुन पा रहे होंगे। ये फिल्म Khayal Darpan अब तो थोड़ी पुरानी भी हो चुकी है। ये तकरीबन 2005-2006 में मैंने ये फिल्म बनाई थी और इस फिल्म की बहुत बहुत दिलचस्प कहानी है वो ये कि ये फिल्म तकरीबन पूरी की पूरी Pakistan में इसकी शूटिंग हुई है और एक भारतीय filmmaker या एक भारतीय स्कॉलर के लिए Pakistan जाना और कुछ इतने दिन इतने देर रहना, तो तकरीबन मैंने ती, तीन से छः महीने के बीच में दो ट्रिप्स किए और वहाँ पे मैंने इतना अरसा रहने की कोशिश की। तो ये एक बहुत ही रेयर, एक बहुत ही आ, मुश्किल अपॉर्चुनिटी थी जो मुझे मिली। मैं वहाँ गया Pakistan और मैंने ये फिल्म का जो सब्जेक्ट था वो थोड़ा डिफरेंट था। जो फिल्म आपने अगर देखी होगी तो आपने अंदाज़ा किया होगा कि ये फिल्म तो classical music के बारे में है, हिंदुस्तानी classical music या जिसे हम लोग इंडिया में शास्त्रीय संगीत कहते हैं।
लेकिन जब मैं Pakistan गया 2005 में तो मेरा मकसद थोड़ा सा अलग था। आ, मुझे एक फ़ेलोशिप मिला था Pakistan जाने का और वहाँ जाकर के हज़रत अमीर खुसरो जो हमारे जो Delhi के एक पुराने तेरहवीं चौदहवीं सदी के शायर रहे हैं उनकी आ, उनका जो लिटरेचर है उनका म्यूज़िक उनका जो पूरा हेरिटेज है उसके बारे में रिसर्च करने के लिए मुझे एक मौका मिला और मैं Pakistan गया। मुझे तकरीबन छः से आठ महीने का एक फ़ेलोशिप मिला था और पहले तो किसी भी एक इंडियन किसी भी भारतीय को Pakistan जाना और और वहाँ जाकर के इस तरह की रिसर्च करना ये भी एक आसान चीज़ नहीं है। तो वो एक बहुत बड़ा मरहला था कि वो वीज़ा मिल पाए और वहाँ मैं जा पाऊँ। तो खैर किसी तरह से कोशिश करके वो मेहनत करके वो वीज़ा मिला और मैं वहाँ गया। Pakistan के बारे में जो Pakistan के बाहर लोग हैं उनके तरह तरह के उनके पास ख़यालात हैं, तरह तरह के मिथ्स हैं, तरह तरह की सिचुएशंस, जिस तरह से मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया या इंडियन मीडिया जिस तरह की कहानियाँ और जिस तरह की इमेज बनाने की कोशिश करता है Pakistan के बारे में, तो ज़ाहिर है कि एक बहुत ही नेगेटिव किस्म की इमेज ख़ास तौर पर इंडिया में जो मैंने देखी थी उस वक्त तक, मैं ख़ुद भी शायद उस इमेज का शिकार था। लेकिन जब मैं वहाँ गया और मैंने वहाँ चीज़ों को देखना शुरू किया, लोगों से मिलना शुरू किया और लोगों से बात करनी शुरू की, तो एक भारतीय होने के नाते, एक एक हिंदुस्तानी होने के नाते मुझे बहुत सारे सरप्राइजेस, बहुत सारे हैरत की चीज़ें वहाँ पे मिली। और ख़ास तौर पर जो मेरा सब्जेक्ट था, मैं बात तो करने गया था, रिसर्च करने गया था अमीर खुसरो के बारे में, लेकिन जब मैंने लोगों से वहाँ मिलना शुरू किया, ख़ास तौर पे म्यूज़िशंस या म्यूज़िक सीखने वाले लोग या म्यूज़िक डॉक्यूमेंट करने वाले, आर्काइव करने वाले लोग या उन पर रिसर्च करने वाले लोग, ऐसे लोगों से जब मैंने बात करनी शुरू की तो फिर मुझे बहुत सी नई बातें पता चली। मैंने बहुत कुछ वहाँ पढ़ना शुरू किया, किताबें देखनी शुरू की मौसीकी के बारे में। मुझे नहीं मालूम था बहुत सारी चीज़ें। मैं ये बात कर रहा हूँ 2005 की, और 2005 और अब में तो बहुत फ़र्क आ गया है। उस वक्त चीज़ें इतनी आसान नहीं थी, इंटरनेट इतना इतना ज़्यादा खुला नहीं था और इतना ज़्यादा फास्ट नहीं था। बहुत सारी चीज़ें हमें इंटरनेट पर नहीं मिल पाती थी जो आज मिल सकती हैं। बहुत सारे आर्काइवल मटेरियल जो आज आपको हर जगह मिल जाते हैं, यूट्यूब पर मिल जाते हैं, उस वक्त तक वो नहीं थे। हर चीज़ डीवीडी भी उतना ज़्यादा नहीं आया था, वीसीडीज़ और कैसेट्स, ऑडियो कैसेट्स और इस तरह की चीज़ें मिलती थी। और Pakistan में क्योंकि वीडियो और ऑडियो का पायरेसी का भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम था, इसलिए वहाँ की इंडस्ट्री, म्यूज़िक इंडस्ट्री उस पायरेसी से एक तरह से जद्दोजहद कर रही थी। तो इसलिए बहुत सारी चीज़ें आपको वहाँ पे नहीं मिल सकती थी। तो 2005 में मेरी ये रिसर्च बहुत एक तरह से मुश्किल दौर से भी गुजरी और बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज थी मेरे पास। मुझे एक फेलोशिप मिला था जो कि टेक्सचुअल रिसर्च करने के लिए था, लेकिन मैं अपने साथ एक कैमरा भी ले गया था और एक एज अ filmmaker मैं डॉक्यूमेंट करने की चीज़ें कोशिश कर रहा था। तो लोगों के इंटरव्यू लेना, लोगों से मिलना, वहाँ की म्यूज़िक की सिचुएशन देखना, ये सारी चीज़ें मैंने वहाँ देखने की कोशिश की। और ख़ास तौर पे lahore जो कल्चर और म्यूज़िक का गढ़ है, एक एक वहाँ की एक तरह से मैं कह सकता हूँ कि कल्चरल कैपिटल है Pakistan का, वो मैंने वहाँ पे रिसर्च की। बहुत सारे नए नए लोगों से, बहुत सारे लोगों से मुलाकात की। एक शख्स से मिल करके फिर वहाँ से दूसरा कनेक्शन मिलता था और तीसरा कनेक्शन मिलता था, तो बहुत सारे। और मुझे बहुत आ, ये देख करके खुशी हुई कि lahore वाकई एक कल्चरल दारुसल्तनत कह सकें या एक कल्चरल कैपिटल है Pakistan का। और वहाँ वाकई जो आम लोग हैं, आमतौर पर तो ये देखा जाता है कि classical music जो है वो बहुत ही इलीट लोग ही समझ पाते हैं या उन्हीं तक महदूद रहता है, लेकिन मैंने lahore में ये पाया कि वहाँ के आम लोग, यानी बाज़ार के लोग और आम सड़क में दुकान वाले लोग, उनको भी raga और ताल और इन सब चीज़ों का इल्म था और वो पहचानते थे। और वहाँ पे जो महफ़िलें होती थीं, जो बैठकें होती थीं, अभी भी होती हैं, उसमें हर किस्म के लोग आते थे और वो बहुत अच्छी तरह से अप्रिशिएट करते थे classical music को। तो ये सारी चीज़ें देख के मुझे हैरत हुई और मैंने कहा कि जब तक मैं यहाँ हूँ, जब तक मैं यहाँ रिसर्च कर रहा हूँ, ज़ाहिर है जो मेरा मेन टॉपिक है अमीर खुसरो, उस पर तो मैं बात करूँगा ही, लेकिन मैं वाकई इस चीज़ को डॉक्यूमेंट करना चाहता हूँ कि classical music की क्या सिचुएशन है Pakistan में, और ख़ास तौर पे उन्नीस सौ सैंतालीस में जब जब भारत का विभाजन हुआ या पार्टीशन हुआ, उसके बाद से Pakistan में किस तरह से जो लोग म्यूजिशियंस, जो लोग मौसीकार Pakistan पहुँचे, उनके साथ क्या गुजरी, वो किस किन हालात से गुजरे और किस तरह से उन्होंने मौसीकी को ज़िंदा रखने की कोशिश की। तो मुझे लगा कि ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे शायद कोई काम नहीं हुआ है और बहुत ज़रूरी है इस पे काम करना। तो मैंने रिसर्च करनी शुरू की और काफ़ी मटेरियल भी मुझे मिला वहाँ पे, किताबें जो लोगों से मुलाकात हुई वो तो थी ही, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी किताबें मैंने देखी जो मुझे नहीं अंदाज़ा उर्दू में मौसीकी पर लोगों ने किताबें लिखी हैं। मैं तो जो उर्दू में किताबें हिंदुस्तान में छपती हैं उन्हीं को उन्हीं तक महदूद था, लेकिन Pakistan में मैंने देखा कि एक बहुत, मतलब अगर आप किसी लाइब्रेरी में भी वहाँ चले जाएं lahore में या इस्लामाबाद में, मैंने देखा तो मौसीकी के ऊपर एक पूरी आ, मतलब एक पूरी शेल्फ आपको मिल जाएगी किताबों की। और जब मैं चार पाँच महीने के बाद इंडिया वापस आया तो मेरे सामान में दो कार्टन्स थे मौसीकी के ऊपर उर्दू में किताबें जो Pakistan में छपी हैं, उन किताबों को मैं ख़रीद करके लाया और वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा ख़जाना था एक तरह से। अभी भी मैंने वो किताबें रखी हैं और मैं उनको कभी कभी पढ़ता हूँ और उनसे मैं अपनी मज़ीद रिसर्च करने की कोशिश करता हूँ। तो ये सारी चीज़ें जब मैंने देखी कि Pakistan में मौसीकी जैसे कि इमेज है Pakistan की कि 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 एक फंडामेंटलिस्ट कंट्री है और वहाँ पे हर तरह के एक्सट्रीमिज़्म है, ये है, वो है, तो लेकिन वहाँ का जो कल्चर और आर्ट्स है उसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं। तो मैंने कहा कि ये इन चीज़ों को दिखाने की ज़रूरत है क्योंकि अभी तक किसी ने कोई फ़िल्म या इस तरह का कोई आ, काम नहीं किया। तो जो मुझे टाइम मिला पाँच छः महीने वहाँ पर मैंने मुसलसल लोगों से इंटरव्यूज़ किए। आ, मैं ये भी बता दूँ जैसा कि मतलब आज की जो जनरेशन है, आज के ज़माने में इंटरव्यू लेना या रिकॉर्ड करना तो बहुत आसान हो गया है। आपके पास एक छोटा सा मेमोरी कार्ड है जिसमें आप सैकड़ों मिनट की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन जो टेक्नोलॉजी उस वक्त थी, जो जो कैमरा मेरे पास था उसमें कसेट लगाना पड़ता था और वो कसेट में एक एक लिमिटेड टाइम होता है जिसमें आप इंटरव्यू रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो बहरहाल मैंने वो किया। अब आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि फ़िल्म मेकिंग कोई आसान चीज़ नहीं है और सस्ता चीज़ नहीं है, उसमें बहुत पैसा लगता है, बहुत मेहनत लगती है और ज़्यादातर जो फ़िल्म की शूटिंग होती है, ख़ास तौर पे जो जो फीचर फिल्म्स होती हैं उसमें तो बहुत सारे लोग होते हैं, लेकिन फिर भी documentary film बनाने में भी कम से कम दो तीन चार लोगों की एक क्रू होनी चाहिए। और मैं अकेला इंडिया से Pakistan आया था और वैसे भी आपको मालूम है कि इंडिया से Pakistan जाना आ, और वहाँ जाकर कोई काम करना ये कोई आसान काम नहीं है। हम लोग, मैं इंडिया में लोगों को बताता हूँ कि आप इमेजिन कीजिए कि Pakistan से कोई filmmaker आए और Delhi में इंडिया गेट पर खड़े होकर कैमरा लेकर के शूटिंग करे और किसी को पता चले कि ये पाकिस्तानी filmmaker है, तो आप सोचिए कि क्या सिचुएशन होगी। तो इसी तरह से एक इंडियन filmmaker जब lahore में मॉल रोड पे खड़ा होकर के अपना कैमरा लेकर के शूटिंग कर रहा है और अगर किसी को पता चले कि ये इंडियन filmmaker है तो वहाँ कुछ भी हो सकता है, कुछ भी सिचुएशन हो सकती है। दोनों मुल्कों का हाल आप सब लोगों को मालूम है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। लेकिन ये भी एक अच्छी चीज़ है कि हम इंडिया और Pakistan के लोग देखने में मुख्तलिफ नहीं हैं। अगर हम एक जैसे कपड़े पहने हों, अगर मैं lahore में खड़ा होकर के शलवार कमीज़ पहन के खड़ा हो जाऊं तो कोई नहीं कह सकता कि मैं इंडिया से आया हूँ। तो उसका फ़ायदा भी मैंने उठाया और मैं वहाँ पे बड़े आराम से लोगों में घुल मिल के बैठ सकता था, बात कर सकता था और अपनी शूटिंग थोड़ी बहुत कर पाया। लेकिन फिर भी बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ मैंने ये किया। बहुत मज़ा आया। और सबसे अच्छी बात यह कि जो Pakistan के लोग थे, जो हमारे दोस्त थे, जिन्होंने जिनके साथ मैंने कांटेक्ट किया, वो इतने इतने मददगार साबित हुए। इतनी खुलूस के साथ उन्होंने, इतनी मोहब्बत के साथ उन्होंने मुझे मेरी, मेरा काम करने में, मेरी रिसर्च करने में, मेरी शूटिंग करने में मदद की। मैं आपको ये बताता चलूँ, शायद मुझे पहले ही बताना चाहिए कि ये पूरी फ़िल्म का आ, मैंने डेडिकेट किया है एक एक ख़ास फ़र्द, एक ख़ास शख्स, हमारे एक बुज़ुर्ग शख्स जिनका अभी रिसेंटली इंतकाल हुआ, डॉक्टर मुबशिर हसन, जो lahore में थे, सीनियर, वो शायद गवर्नमेंट में भी रहे हैं मिनिस्टर। उनको मैंने ये फ़िल्म डेडिकेट की थी इसलिए क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत मदद की, एक तरह से मैं कहता हूँ रास्ते खोलने में, क्योंकि वहाँ आना मेरे लिए आसान नहीं था। तो कुछ लोग ऐसे हैं जिनका मैं हमेशा शुक्रगुजार रहूँगा, मुबशिर हसन साहब उनमें से एक हैं। और दूसरे जो एक तरह से मेरे मेज़बान थे ऑफिशियली भी, वो अभी भी हयात हैं, raza kazim साहब lahore में, उनकी मदद के बग़ैर, शायद इन लोगों की मदद के बग़ैर ये फ़िल्म ना बन पाती। इसके अलावा और भी लोग हैं, जितने लोग भी इस फ़िल्म में जिन्होंने मदद की, जो इस फ़िल्म में आपको नज़र आएंगे और जो नहीं नज़र आएंगे, जो पीछे थे, उन सब की मदद के बग़ैर ये फ़िल्म मुमकिन नहीं थी। तो raza kazim साहब को शायद आप सब लोग जानते होंगे, lahore में वो बहुत पुराने लॉयर हैं और लॉयर के अलावा उनकी जो बड़ी पहचान है वो एक म्यूज़िकोलॉजिस्ट कहें या म्यूज़िक आर्काइविस्ट कहें या एक आ, मैं तो उनको एक इंजीनियर भी बोलता हूँ क्योंकि उन्होंने म्यूज़िक में इंजीनियरिंग के जो काम किए, सिर्फ इंस्ट्रूमेंट बनाने में ही नहीं बल्कि साउंड स्पीकर्स बनाने में और पूरी टेक्नोलॉजी का उनका एक बाकायदा एक कारखाना या एक वर्कशॉप है lahore में काम होता है, उसका नाम है sanjannagar institute of arts and philosophy. तो बहुत मदद की lahore के लोगों ने, karachi के लोगों ने, इस्लामाबाद के लोगों ने, और तभी मैं ये फ़िल्म कंप्लीट कर पाया। अब मैं थोड़ा सा एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इसमें मैं देना चाहूँगा कि हम लोगों को इंडिया में और, और दूसरी जगहों पे भी शायद अंदाज़ा नहीं, जो जो लोग Pakistan नहीं गए हैं या lahore नहीं गए हैं, उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं कि lahore एक मौसीकी का एक बहुत बड़ा गढ़ रहा है हमेशा से, आज से नहीं बल्कि बीसवीं सदी के शुरुआत से ही lahore में मौसीकी का एक बहुत ज़बरदस्त माहौल था।
दो हिंदुस्तान के, भारत के दो ऐसे पर्सनालिटीज़, दो ऐसे लोग थे जिन्होंने एक तरह से classical music या शास्त्रीय संगीत को रिवाइव किया ट्वेंटियथ सेंचुरी के शुरुआत में। एक थे वी डी पलुस्कर, विष्णु दिगंबर पलुस्कर, और एक भातखंडे। इन दोनों ने एक तरह से आ, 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 शास्त्रीय संगीत को रिवाइव किया, डॉक्यूमेंट किया, इंस्टीट्यूशनलाइज किया और बहुत सारी चीज़ों में उन्होंने मदद करने की कोशिश की। और आपको यह जानकर हैरत होगी कि पलुस्कर जो थे उन्होंने अपना इंस्टीट्यूशन lahore से शुरू किया 1901 में। उन्होंने जो एक सबसे पहला, मैं समझता हूँ इंडिया का सबसे पहला म्यूज़िक इंस्टीट्यूट या म्यूज़िक कॉलेज lahore में बना। और आप सोचिए कि ये दोनों लोग, भातखंडे और पलुस्कर, ये दोनों महाराष्ट्र महाराष्ट्र के थे, महाराष्ट्रियन थे, और वहाँ से वो निकल के lahore आते हैं, पंजाब में आते हैं। यानी पूरे हिंदुस्तान में उनको lahore एक ऐसी जगह मिली जहाँ म्यूज़िक का इतना ज़बरदस्त कल्चर था कि जहाँ classical music का पहला कॉलेज <clears throat> वहाँ बनाया जा सकता था, क्योंकि उनको लगा कि यहाँ पे अच्छे उस्ताद मिलेंगे और अच्छे सुनने वाले मिलेंगे। तो ये इम्पोर्टेंस है lahore का। और उस वक्त कहते हैं कि तकरीबन सारे ही म्यूजिशियंस, शास्त्रीय संगीत गाने वाले या बजाने वाले, अगर वो lahore नहीं गए हैं और वहाँ जाके उन्होंने गाया बजाया नहीं है और वहाँ की ऑडियंस से उनको वाह वाह नहीं मिली है, तो समझिए कि वो म्यूजिशियन नहीं है। और ख़ास तौर पे lahore, पुराने lahore में कुछ ख़ास जगहें थीं जहाँ पे बैठकें होती थीं। एक मोची गेट एक जगह है, मोची दरवाज़ा, वहाँ पर एक एक जगह थी जहाँ जो आप मेरी फिल्म के बिल्कुल शुरू में देख सकते हैं। तो वो ऐसी जगह थी जहाँ तकरीबन हिंदुस्तान के सारे ही म्यूजिशियंस आते थे और वहाँ पे गाते थे, बजाते थे और उनको वहाँ पे दाद मिलती थी। और उसके बाद फिर वो बाकी जगहों पे अपना उनको रिकग्निशन मिलती थी। तो ये इम्पोर्टेंस है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि मैंने अगर अपनी इस फिल्म की शुरुआत lahore से की तो वो बिल्कुल सही जगह थी और मुझे कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिला। कुछ लोग कहते हैं कि Pakistan बनने के बाद, पार्टीशन होने के बाद Pakistan में classical music का कोई फ्यूचर नहीं रहा। एनीवे anyway, हम बात कर रहे थे lahore की और Khayal Darpan की और उन पुराने दिनों की जब जब classical music हमारा शास्त्रीय संगीत का एक सेंटर था lahore.
तो जब मैं वहाँ पहुँचा 2005 में और मैंने मुख्तलिफ़ लोगों से बात करनी शुरू की, शास्त्रीय संगीत के, classical music के जो लोग थे, तो जैसा कि मैंने बताया कि मुझे ऐसे इंस्टीट्यूशंस की तलाश थी, ऐसे इदारों की तलाश थी जहाँ classical music अभी भी गाया बजाया जाता है या आ, उसकी तालीम होती है lahore में। और मुझे कुछ इदारे मिले। सबसे पहला जो मैंने आपको बताया, Sanjannagar institute of philosophy and arts, जो raza kazim साहब ने जिसको की शुरुआत की, वो एक बहुत बड़ा सेंटर है जहाँ एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी भी है म्यूज़िक से रिलेटेड किताबों की और म्यूज़िक रिकॉर्डिंग्स का एक बहुत बड़ा कलेक्शन है। और उसके अलावा वहाँ पर म्यूज़िक की ट्रेनिंग भी होती है, वहाँ पे संगीत, वहाँ पे इन इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जाते हैं, नए नए इंस्ट्रूमेंट्स बनते हैं। जैसा कि आपने मेरी फिल्म में भी देखा होगा, raza kazim साहब ने एक एक नया इंस्ट्रूमेंट बनाया जिसका नाम है sagar veena. और sagar veena एकदम से ओवरनाइट नहीं बना दिया, जैसा कि उनका कहना था। 2005 में उन्होंने बताया कि ये 35 साल से वो उसको बना रहे थे। तो 2005 में अगर 35 साल हुए तो अब तो उसको मेरे ख्याल से 50 साल होने को आ रहे हैं। तो 50 साल हो गए, 50 साल में, और अभी भी वो कहते हैं कि वो पूरी तरह से परफेक्ट नहीं हुआ है, शायद उसमें इम्प्रूवमेंट होता ही रहता है। तो एक ऐसी जगह lahore जहाँ पे एक नया इंस्ट्रूमेंट बना और वो भी आज ट्वेंटी सेंचुरी में या ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। और उनका ये भी कहना था कि lahore एक ऐसी जगह है जहाँ से एक रेवोल्यूशन या कल्चरल रेनेसांस आ सकता है साउथ एशिया का, और शायद उन उनकी बात गलत नहीं हो अगर, क्योंकि मुझे, मैंने वहाँ पे पाया। देखिए, इंडिया के जो नॉर्थ इंडिया की मैं बात करूँगा, साउथ इंडिया के बारे में मैं बहुत ज़्यादा नहीं जानता। इंडिया के जो अलग अलग ट्रेडिशनली कल्चरल सेंटर्स हैं, तो उनमें से कैलकाटा एक बड़ा सेंटर था, बनारस था और लखनऊ था, और lahore एक बहुत बड़ा कल्चरल सेंटर था। और इन सारी जगहों पे म्यूज़िक जो है वो एक तरह से उसको बहुत ज़्यादा तरक्की मिली, लोगों ने म्यूज़िक पर काम किया, बहुत सारे म्यूजिशियंस इन जगहों से मिले। ऑफ कोर्स महाराष्ट्र भी है, बॉम्बे, पुणे, वहाँ से भी लोग निकले हैं। देखिए, जो हमारे घराने हैं, classical music के घराने, चाहे वो ग्वालियर घराना हो, आगरा घराना हो, पटियाला घराना हो या कोई भी हो, ये सारे घराने किसी ना किसी नवाब या राजा की पेट्रनेज की वजह से ही बन पाए। क्योंकि ये मानना पड़ेगा कि classical म्यूज़िक जो है वो एक इलीट या बहुत ही पढ़े लिखे या अमीर इलीट लोगों के की चीज़ है, वही लोग इसको समझते हैं, वही लोग इसको अप्रिशिएट करते हैं और वही लोग इसको पेट्रनाइज करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आम लोग उसको समझ नहीं सकते, लेकिन एक जनरल एक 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 एटीट्यूड है, एक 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 सोच है कि classical म्यूज़िक जो है वो जो समझ रखते हैं वही इसको अप्रिशिएट कर पाएंगे। और मेरी फिल्म में इसके बारे में डिस्कशन भी हुआ काफ़ी, और यही बात हुई कि अगर डेमोक्रेसी आने से पहले जो राजा महाराजा होते थे और जो नवाब होते थे, अगर उनके दरबार में 30-40 लोग थे, 50 लोग थे, वही सुनना जानते थे, वही समझते थे, तो जब हमारे देश में डेमोक्रेसी आ गई है तब तो हज़ारों लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए इसको। लेकिन क्या ऐसा है? क्या डेमोक्रेसी के आने के बाद classical म्यूज़िक उतना पॉपुलर हो पाया? मुझे नहीं लगता। आप किसी से भी बात करेंगे तो आप यही पाएंगे कि आज भी classical म्यूज़िक के जो लोग हैं, जो गाने वाले, बजाने वाले, वो आज भी उतना ही स्ट्रगल कर रहे हैं। आज भी उनको एक अच्छा श्रोता या एक अच्छा सुनने वाला ढूंढने में मुश्किल होती है या उनकी पेट्रनेज मिलने में मुश्किल होती है। और ये बात दोनों तरफ है, हिंदुस्तान में भी है, Pakistan में भी है, दोनों तरफ एक ही तरह की सिचुएशन है। और उसकी एक वजह ये भी है कि हमारी जो इंडस्ट्री है, मीडिया इंडस्ट्री ख़ास तौर पे, वो वो बहुत ज़्यादा जो कमर्शलाइज चीज़ें हैं उनको प्रमोट करती है, लेकिन जो हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें हैं, जो हमारी पुरानी धरोहर है, जो हमारी कल्चरल रूट्स हैं, उनको इतना ज़्यादा अप्रिशिएट या उनको इतना ज़्यादा प्रमोशन नहीं किया जाता। सिर्फ जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं वो प्रमोट करते हैं, जैसे कि रेडियो है, ऑल इंडिया रेडियो हुआ, या Pakistan में रेडियो Pakistan हुआ, या इंडिया में दूरदर्शन है, या वहाँ पर पीटीवी है, वहाँ से थोड़ा बहुत जो हमारा classical म्यूज़िक है उसको अप्रिसिएशन मिलता है, या कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं ऐसे दोनों तरफ जो इसको प्रमोट करते हैं। लेकिन जो आम लोग हैं उनके लिए अभी भी classical म्यूज़िक एक एक दूर की चीज़ है। उसकी वजह यह है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम में, हमारे स्कूलों में, हमारे कॉलेजेस में इसकी तालीम नहीं दी गई, इसको अप्रिशिएट करने की तालीम नहीं दी गई। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको गाना बजाना ही आता हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप किसी उस्ताद के या गुरु के सामने बैठ कर के आप सुने, सीखें। अगर आपको सिर्फ सुनना भी आता हो तो वो भी एक बहुत बड़ी बात है, लेकिन इसकी तालीम, इसकी एजुकेशन भी हमारे कॉलेजेस में, स्कूल्स में नहीं दी गई है। और यही वजह है कि हम हमारी जो नई जनरेशन है वो बहुत कम होते जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा मूवमेंट इंडिया में शुरू हुआ था स्पिक मैके, जिसमें हर कॉलेज और और यूनिवर्सिटीज़ में जा कर के classical म्यूज़िक की, के जो गाने बजाने वाले थे, जो उस्ताद थे, जो वो वो जा कर के अपना कॉन्सर्ट देते थे, बातें करते थे, लोगों को समझाते थे। और मैं जब कॉलेज में था, यूनिवर्सिटी में था, तो मैंने ख़ुद इस तरह के प्रोग्राम्स अटेंड किए। लेकिन वो भी धीरे धीरे बहुत कम होता जा रहा है और बहुत सारे जो स्पिक मैके या और भी जो भी कोशिश classical म्यूज़िक की प्रोग्राम्स रखने की, कॉन्सर्ट रखने की, बहुत कम लोग आते हैं। जो जिन फैमिलीज़ में इसको एक अप्रिसिएशन मिलती है वो लोग तो आते हैं, लेकिन आम तौर पे कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी फैमिली में इसको एक धार्मिक या रिलीजियस ड्यूटी समझते हैं कि शास्त्रीय संगीत है, हमारे शास्त्रों से निकला है, इसलिए हम इसको अप्रिशिएट करें और हमें एक तरह से एक रिलीजियस ड्यूटी है। मैं समझता हूँ कि ये रिलीजियस चीज़ नहीं है, ये म्यूज़िक और कल्चर तो एक शेयर्ड हेरिटेज है हमारी, शेयर ये ये सबके साथ साझा है, ये ये एक साझी विरासत है, ये किसी एक धर्म की या किसी एक मज़हब की या किसी एक कम्युनिटी की चीज़ नहीं है। आप देखेंगे कि जो हमारे उस्ताद हैं, जो हमारे गुरु हैं, उसमें हर मज़हब के हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं और सीखने वाले भी और बजाने गाने वाले भी। इनफैक्ट जो मेरी फिल्म है उसका पूरा जो बेसिस है वो यही था कि 1947 में जब पार्टीशन हुआ तो एक बहुत बड़े, बहुत बड़ी तादाद में बहुत बहुत सारे म्यूजिशियंस जो मुस्लिम म्यूजिशियंस थे वो माइग्रेट करके Pakistan चले गए, इंडिया से Pakistan चले गए, जो सारे घरानों से थे, चाहे वो ग्वालियर घराना हो, आगरा घराना हो, पटियाला घराना हो या केरवान घराना हो, इन सब घरानों से लोग माइग्रेट करके Pakistan चले गए क्योंकि उनको लगा कि मुसलमानों को तो उधर जाना है। लेकिन इसका उल्टा ये हुआ कि जो उस साइड में, वो Pakistan के साइड में जो हिंदू और सिख या और दूसरे लोग जो अप्रिशिएट करते थे म्यूज़िक को, वो इधर आ गए, वो इंडिया में आ गए। तो एक तरह का एक अजीब दुविधा, एक अजीब तरह का एक ऐसी सिचुएशन हो गई कि म्यूजिशियंस वहाँ जाते हैं और उनके सुनने वाले इधर आ जाते हैं, तो वहाँ पर कोई बहुत कम लोग बचे वहाँ सुनने वाले या उसको अप्रिशिएट करने वाले। तो ये भी अपने आप में एक बहुत दिलचस्प चीज़ है कि इतने सारे मुस्लिम म्यूजिशियंस थे जो आ, जो संगीत, जो म्यूजिक, जो म्यूजिक गाते बजाते थे, उसकी जो अगर आप बंदिशें सुने तो उसमें बहुत दिलचस्प है। उसमें भजन होते हैं, उसमें हिंदू राग, हिंदू देवी देवताओं का की बात होती है, उनके बारे में मेंशन होता है। और वो सारी चीज़ें जो मुस्लिम सिंगर्स हैं उनको कोई आपत्ति नहीं है, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है उस तरह की चीज़ें गाने में, वो उनकी ट्रेडिशन में चला आया है। आप देखेंगे कि इस वक्त इंडियन classical म्यूज़िक में जैसे ध्रुपद एक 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 सॉन्ग टाइप है या एक जॉनरा है। ध्रुपद में शिव की बंदिश होती है, शिव की स्तुति होती है या और दूसरे जो हिंदू देवी देवता हैं उनकी स्तुति। लेकिन ध्रुपद को गाने बजाने वाले या उनको सिखाने वाले जो हैं वो डागर बंधु हैं जो कि मुसलमान हैं। इसी तरह से khayal की बहुत सारी बंदिशें हैं जो, जो जिसमें निज़ामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का ज़िक्र है, लेकिन उनको गाने बजाने वाले बहुत से हिंदू हैं। तो इस तरह का इतना मिला जुला और इतना शेयर्ड, इतना साझा हम लोगों का कल्चरल हेरिटेज रहा है, हमेशा से रहा है। ये कोई आज की बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है, ये पिछले सात सौ आठ सौ साल से चला आ रहा है। कहते हैं कि हज़रत अमीर खुसरो जो चौदहवीं सदी में थे, तो उन्होंने जो कंट्रीब्यूट किया वो आ, आ, सबसे पहली बात तो ये कि अमीर खुसरो की मदर जो थी वो तो इंडियन थी, बल्कि वो एक हिंदू फैमिली से थी और उनके फादर जो थे वो सेंट्रल एशिया से आए थे, वो मुसलमान थे। तो अमीर खुसरो खुद एक मिक्स्ड किस्म की लीनिएज से आते हैं और फिर वो सूफ़ी, चिश्ती सूफ़ी ऑर्डर के साथ उनका ताल्लुक़ रहता है, वो निज़ामुद्दीन औलिया के साथ रहते हैं और और बहुत सारे बादशाहों की दरबार में भी नौकरी करते हैं। तो उन्होंने जिस तरह के माहौल में वो पैदा हुए और उन्होंने जिस तरह का माहौल देखा और उनको दोनों जगह जो बादशाह का दरबार था वहाँ भी उनको ऐसी ज़बान में शायरी लिखनी थी, उन्होंने बहुत सारी गज़लें लिखी, मसनवियाँ लिखी जो बादशाह की तारीफ़ में थी, और उन दूसरी तरफ उन्होंने सूफ़ी दरगाह या सूफ़ी खानकाह के लिए भी शायरी लिखी और वो शायरी जब गाई गई, बजाई गई तो उसमें इंडियन म्यूज़िक का इस्तेमाल किया गया। तो एक तरह से इस पूरे संगीत की जो शुरुआत होती है, हिंदुस्तानी classical म्यूज़िक जिसे हम कहते हैं, जिसमें ये सारे चीज़ें आती हैं, कव्वाली, khayal, तराना, कौल, कलबाना और बहुत सारे और दूसरे जॉनर हैं, वो सारे के सारे किसी एक धर्म के या किसी एक कल्चर के नहीं हैं और आप उनको डिवाइड भी नहीं कर सकते। आप उसमें शायद अगर ढूँढने भी निकलें कि उसमें कौन सी चीज़ हिंदू है, कौन सी चीज़ मुसलमान है, वो आपको नहीं मिल पाएगी। जैसे हज़रत अमीर खुसरो का एक एक कौल है जो कव्वाल बहुत अच्छी तरह से गाते हैं, हमेशा से गाते आए हैं, मन कुंतो मौला फ़ अलीयुन मौला। ये कहा जाता है कि मन कुंतो मौला फ़ अलीयुन मौला, ये एक अरबी का छोटा सा कोटेशन है जो प्रॉफिट मोहम्मद का है और उन्होंने ये कहा था कि ये उन्होंने हज़रत अली के की, की तारीफ़ में कहा था और ये कव्वाल इसे गाते हैं और हिंदुस्तानी राग के साथ गाते हैं और इसको गाते हुए मन कुंतो मौला के बाद फिर वो जो दूसरी चीज़ें साथ में गाते हैं उसमें तराने के बोल होते हैं और उसमें अलग अलग लैंग्वेजेस से लिए हुए अल्फाज होते हैं। तो इसी तरह की और भी चीज़ें हैं। तराना जो है, अगर आपने सुना हो, जो ख़ास तौर पे ख़याल की बंदिश गाने के बाद एक छोटा सा एक कॉम्पोजिशन गाया जाता है, वो ज़्यादातर द्रुत में होता है। वो तराना बहुत ही दिलचस्प होता है कि उसमें फ़ारसी या अरबी का एक छोटा सा शेर होता है और फ़ारसी और अरबी के कोटेशन के बाद उसमें फिर एक जो तराने के बोल होते हैं वो अलग अलग लैंग्वेजेस के होते हैं। उसमें उसमें ब्रज भाषा भी होती है, उसमें फ़ारसी भी हो सकती है, उसमें और भी चीज़ें हो सकती हैं। तो यानी हमारी ये जो ट्रेडिशन है, हमारी जो ये पुरानी एक प्रैक्टिस चली आ रही है म्यूज़िक की, ख़ास तौर पर हिंदुस्तानी classical म्यूज़िक में, वो इतनी ज़्यादा मिली जुली है और इतनी ज़्यादा सांझी है, उसमें इतने सारे लोगों का कंट्रीब्यूशन है और इतनी इतनी सेंचुरीज से चली आ रही है, उसको हम अलग नहीं कर सकते। तो आ, मैं समझता हूँ कि ये जो मैंने फ़िल्म बनाई Khayal Darpan, और इसका नाम भी जब मैंने सोचा Khayal Darpan, इसको मैंने अंग्रेज़ी में इसका तर्जुमा किया है अ मिरर ऑफ इमेजिनेशन। तो लोग पूछते हैं कि ये क्या है, ये मिरर क्या है, ये दर्पण क्या है। तो मैंने उनको बताया कि दर्पण जो है वो मैं समझता हूँ कि हमारा जो इंडिया और Pakistan के बीच का जो बॉर्डर है वो एक दर्पण है, वो एक मिरर है कि जब आप मिरर में देखते हैं तो आपको क्या नज़र आता है, आपको खुद अपने आप को नज़र आता है, आप खुद देखते हैं अपने आप को, यानी उस बॉर्डर के दूसरी तरफ आप खुद हैं। ये शायद मैंने उसमें कहने की कोशिश की Khayal Darpan या मिरर ऑफ इमेजिनेशन, और शायद यही मेरा मैसेज है। ये फिल्म ज़रूर मौसीकी के बारे में है, संगीत के बारे में है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये फिल्म बहुत ही पॉलिटिकल फिल्म है। ये एक सियासी फिल्म है जो बताती है कि ज़रूर पार्टीशन हुआ इंडिया का या साउथ एशिया का, लेकिन वो पार्टीशन की बुनियाद लोग कहते हैं कि वो टू नेशन थियरी उसकी बुनियाद है, लेकिन वो दो नेशंस बन तो गई या अब तो तीन नेशन बन गई, लेकिन क्या वो अपने पुराने माजी को, अपने पुरानी जो ट्रेडिशन थी, क्या उसको वो साफ कर पाए? शायद नहीं। क्योंकि मैंने जब इस फिल्म की तैयारी में जब लोगों से मैंने वहाँ बात की तो मैंने पाया कि Pakistan में एक फ़ेज़ ऐसा आया 1947 के बाद, जब कोई भी नया मुल्क जब बनता है, जब कोई भी नया देश बनता है, तो सबसे पहला उनके सामने चैलेंज होता है कि इस मुल्क की कल्चरल आइडेंटिटी क्या होनी चाहिए, नेशनल आइडेंटिटी क्या होनी चाहिए। इंडिया के लिए तो बहुत आसान था ये बताना कि हमारी नेशनल आइडेंटिटी क्या है, हमारा एक हिंदू पास्ट है, वैदिक पास्ट है, वगैरह वगैरह, उसमें और भी चीज़ें हैं। लेकिन जब Pakistan बना और क्योंकि उसके बनने का बेसिस था ये so called two nation theory, तो उनको लगा कि अब हमें अपनी नेशनल आइडेंटिटी ऐसी रखनी चाहिए जो हिंदुस्तान से अलग हो या एक ख़ास मज़हब से अलग हो। तो उसमें शायद ऐसा हुआ कि जो classical म्यूज़िक था, जब उसको उन्होंने देखा तो उनको लगा कि इसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सी ऐसी बंदिशें हैं या बहुत से ऐसे raga के नाम हैं जो शायद पुराने हिंदू आइडेंटिटी से रिलेटेड हैं, ये Pakistan में कैसे रह सकता है। तो उन्होंने उसको एक तरह से साफ करने की कोशिश की या सफाया, कल्चरल क्लेंजिंग जिसे आप कह सकते हैं, वो करने की कोशिश की। और Pakistan, रेडियो Pakistan पे शायद एक उन्होंने लिस्ट भी बनाई कि ये फ़लाँ फ़लाँ जो raga हैं, ये वाले raga हमें नहीं गाने चाहिए जिसमें कुछ हिंदू देवी देवताओं के नाम आते हैं। ये एक फ़ेज़ था, मैं समझता हूँ, ऐसा नहीं कि ये हमेशा चला। और कुछ अरसे के बाद लोगों ने रियलाइज़ किया कि ये शायद ठीक बात नहीं है, इस तरह से हम अपने कल्चर को, अपनी सकाफ़त को साफ़ नहीं कर सकते। और वो मैं समझता हूँ कि Pakistan में काफ़ी हद तक वो वापस, जिसे कहते हैं going back to your cultural roots, अपनी सकाफ़ती जड़ों में वापस जाना, वो एक प्रोसेस हुआ। और ख़ास तौर पर 1980s के बाद 1990s में बहुत ज़्यादा, और अभी भी वो चल रहा है, जिस तरह से हमने देखा कि पुराने जो कल्चरल फॉर्म्स थी वो दोबारा से रिवाइव हो रही हैं वगैरह वगैरह। तो ये एक बहुत बड़ा मैसेज मैं समझता हूँ इस फिल्म का है कि ये जो कल्चरल क्लेंजिंग वाली बात है कि किस तरह से हम अपने अपने कल्चर को साफ करें, अपनी जो हमारा जो पुराना ट्रेडिशंस है उनको हम हम कहें कि we have to go back to our ancient roots. ये एंशिएंट रूट्स क्या होती हैं, ये एक बड़ा सवाल है। बल्कि बहुत से लोगों ने मुझसे ये भी कहा और मैंने कई जगह सुना कि भारत में भी यही चल रहा है, भारत में भी हम पुरानी अपने कल्चरल रूट्स की तरफ वापस जाना चाहते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि हम अपने कल्चरल रूट्स की तरफ वापस जाना चाहते हैं, और उनका एक एम्फेसिस ये होता है कि एक ज़माना था जैसे वैदिक पीरियड में, या एक ज़माना था कि इस्लामिक एक तरह का परफेक्ट इरा था, या एक हिंदू परफेक्ट टाइम पीरियड था जिसमें हर चीज़ परफेक्ट थी, और उसके बाद फिर ये बाहर से लोग आए, उन्होंने इसको अमेलगमेट कर दिया, इन्होंने उसको पोल्यूट कर दिया, और अब हमें वापस उस कल्चरल रूट की तरफ जाना है। ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है और ये भारत में तो बहुत अच्छी तरह से चल रहा है, इस वक्त वही चल रहा है। उनको लगता है कि हमारी कल्चरल रूट्स जो हैं वो कोई वैदिक पीरियड में थी। एक तो हिस्ट्री को डिवाइड करना कि ये वैदिक पीरियड, हिस्ट्री को डिवाइड करना कि ये यहाँ तक वैदिक पीरियड था और उसके बाद फिर ये इस्लामिक पीरियड शुरू हो गया और फिर उसके बाद ये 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 क्रिश्चियन पीरियड शुरू हो गया, ब्रिटिश पीरियड शुरू हो गया। आप हिस्ट्री को इस तरह से डिवाइड नहीं कर सकते, Islamic period, Hindu period, Christian period. History जो है वो एक कंटिन्यूअम है, कंटिन्यूअसली चलती रहती है और उसमें एक के बाद दूसरी चीज़ें होती रहती हैं और बहुत सारी इंटरमिंगलिंग और बहुत सारा एक दूसरे के साथ मिक्सिंग चलती रहती है। तो ये ये कहना कि हमें किसी पुराने पास्ट की तरफ जाना है, इसीलिए मुझे और बहुत से लोगों को इस बात से भी एतराज़ है कि ये जो शास्त्रीय संगीत जो हम कहते हैं, इसका शास्त्रीय संगीत क्यों रखा गया, शास्त्रों से इसका क्या मतलब है? अगर आप कहते हैं शास्त्रीय संगीत तो इसका मतलब किसी धर्म धर्म के शास्त्रों से इसका मतलब है, यानी हिंदू धर्म के जो शास्त्र थे उसके साथ इसका कनेक्शन है। आज अगर आप आज जो गाया जाने वाला शास्त्रीय संगीत है, सो कॉल्ड शास्त्रीय संगीत, उसमें पुराने शास्त्रों का क्या कनेक्शन है, इस पे बहुत रिसर्च हुई और लोगों ने कहा कि भाई इसमें तो कोई कनेक्शन नहीं दिखता है। ये सारा जो भी संगीत गाया जाता है, ख़ास तौर पे जो khayal की बंदिशें हैं, khayal गायकी है या इवन ध्रुपद है जिसको हम कहते हैं कि this is the most ancient thing, वो भी मुग़ल पीरियड में या लेटर मुग़ल पीरियड में वो <clears throat> इवॉल्व हुई है। उस बाकी चीज़ें जो गज़ल गायकी है, ठुमरी है, दादरा है, ये सारी चीज़ें तो बहुत ही लेट पीरियड की हैं, एटीन नाइनटीन सेंचुरी की हैं। तो ये कहना कि हमारा हम ये शास्त्रीय संगीत गा रहे हैं जस्ट बाय सेइंग कि हम कोई संस्कृत की की, की बंदिशें गा दें या कुछ गा दें और वो शास्त्रीय संगीत हो जाए, तो ऐसे नहीं होता है। तो इस फिल्म का मकसद एक ये भी था बताना कि किसी एक शास्त्र या किसी एक धर्म की चीज़ों से इनका ताल्लुक़ नहीं है, इसमें सारा कुछ मिला जुला है। और ये मैं समझता हूँ कि classical म्यूज़िक हमारी भारत की या साउथ एशिया की जो classical म्यूज़िक है, ये एक इतनी यूनिक ट्रेडिशन है जो कंटिन्यूअसली कम से कम पिछले 300-400 सालों से इवॉल्व होती आ रही है और उसमें ऐड चीज़ें ऐड होती जा रही हैं और नई से नई बनती जा रही है, आज भी इवॉल्व हो रही है। इसलिए ये कहना कि ये शास्त्रीय था या वैदिक पीरियड का था, ये तो बिल्कुल मैं समझता हूँ सही नहीं है और इसमें बहुत सारी चीज़ें मिक्स हुई हैं और आज भी हो रही हैं, आज भी एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं। बल्कि मेरी जो फिल्म है Khayal Darpan, इसमें ख़ास तौर पे ये बताया लोगों ने कि Pakistan जब बना और Pakistan में ये आ, संगीत के लोग आए तो उन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए जो शायद भारत में वो नहीं हो पाए और उसकी वजह हैं। Pakistan में वो एक्सपेरिमेंट्स क्यों हो पाए? जैसे Pakistan में गज़ल गायकी बहुत इवॉल्व हुई, बहुत डेवलप हुई, कव्वाली बहुत अच्छी तरह से डेवलप हुई, सबसे बेहतरीन गज़ल गायक और कव्वाली के गाने वाले Pakistan से आए। और उसके अलावा इवन जो उनकी फोक फॉर्म्स हैं उसके साथ बहुत सारा एक्सपेरिमेंट किया गया, पॉप म्यूज़िक के साथ एक्सपेरिमेंट किया गया, ये सारी चीज़ें हुई। वो कैसे हुई और क्यों हुई, उसकी वजह यही है कि जब Pakistan में ये शास्त्रीय संगीत या classical म्यूजिशियंस पहुँचे और उनको लगा कि हमारे लिए आ, आ, हमें अपनी ट्रेडिशनल म्यूज़िक को कैरी ऑन करना मुश्किल होगा क्योंकि यहाँ पे ऑडियंस नहीं मिलेगा, अगर हम उसको प्योर फॉर्म में गाएंगे तो मुश्किल होगा। तो इसलिए उन्होंने उसमें एक्सपेरिमेंट्स करने शुरू किए, उन्होंने उसमें कुछ और जोड़ना शुरू किया। जैसे कि एक मशहूर Pakistan के फोक सिंगर थे, लेकिन वो एक तरह से मल्टी मल्टी जॉनरा सिंगर मैं कहूँगा, तुफैल नियाज़ी साहब। तो तुफैल नियाज़ी साहब ने एक नया स्टाइल निकाला कि वो एक बंदिश में एक से ज़्यादा रागों को मिला करके गाते थे। वो एक बंदिश में पाँच पाँच छः छः राग रागों को, पाँच छः रागों के सुरों को मिला करके वो एक बंदिश बनाते थे और उसमें लेकिन पता नहीं चलता था, आ, मतलब जो बहुत बारीकी से समझने वाले लोग हैं वही बता पाते थे कि अरे इसमें तो अभी ये गा रहे थे, अब इसमें ये राग हो गया, अब ये वाले सुर लग गए। और वो खूबसूरती से गाते थे क्योंकि उनको लगा कि अगर मैं कई सारे सुरों को मिला के, कई सारे रागों के जो अलग अलग पोर्शंस हैं उनको मिला के गाऊं तो और ज़्यादा मज़ेदार बन जाती है और शायद लोग उसको और ज़्यादा अप्रिशिएट कर पाएंगे। तो ये एक एक्सपेरिमेंट किया तुफैल नियाज़ी साहब ने और वो बहुत सक्सेसफुल हुआ और उनकी गाई हुई चीज़ें।
जैसा कि उनके बेटों ने बताया कि एक रिक्शे वाला भी उसको समझ सकता था, जबकि जैसा मैंने कहा कि classical music समझा जाता है कि वो सिर्फ इलीट लोगों का है, लेकिन ये एक्सपेरिमेंट जब किए गए वहाँ पे तो वो एक पॉपुलर लोगों तक पहुँच पाया। इसी तरह से और भी एक्सपेरिमेंट्स हुए। गज़ल गायकी में भी आपने देखा मेहदी हसन साहब ने जिस तरह से एक्सपेरिमेंट किए कि वो जो बारीकियाँ और जो नुआंसेस classical music में के रागों में गाए जाते थे उसको वो गज़ल गायकी में लाए और उन्होंने और उसको समझाते भी थे वो, जैसा कि इस फिल्म में भी बताया गया, वो समझाते थे कि किस तरह से मैंने इसमें राग डाला है और इसमें राग का ये मतलब है, फ़लाँ है। और उससे गज़ल गायकी बहुत रिच हुई और लोगों ने अप्रिशिएट किया और ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलर हुई। यहाँ तक कि मैं समझता हूँ कि इंडिया में और इंटरनेशनली मेहदी हसन साहब को जितना अप्रिशिएट किया गया वो सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने राग संगीत को गज़ल गायकी में बहुत खूबसूरती से मिलाने की कोशिश की। इसी तरह से कुछ लोगों ने folk songs, folk music, Pakistan बहुत रिच है फोक म्यूज़िक में, पूरे Pakistan में आप देख लीजिए, पंजाब हो या सिंध हो या बलूचिस्तान हो या पश्तून इलाका हो या कोई भी इलाके में, बीच बीच में बहुत सारे, ये तो मैंने चार बड़े इलाकों के नाम बताए, लेकिन बीच बीच में बहुत सारे छोटे छोटे इलाके हैं जो बहुत सारे लोग जानते भी नहीं हैं, वहाँ पर इतना फोक म्यूज़िक है। तो ख़ास तौर पे जो सिंध का एरिया है वहाँ पे classical music के साथ और काफ़ी जो एक वहाँ का एक ख़ास सिंधी काफ़ी वगैरह है उसके साथ classical music में एक्सपेरिमेंट किया लोगों ने। तो ये सारे एक्सपेरिमेंट्स का फ़ायदा ये हुआ कि बहुत ज़्यादा लोग इसको समझ पाए और अप्रिशिएट कर पाए। इसके मुकाबले में मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान में हमने बहुत ज़्यादा प्योरिटी के ऊपर ध्यान दिया, हर चीज़ प्योर होनी चाहिए, प्योर राग, प्योर ये सुर, बिल्कुल शुद्ध सुर लगने चाहिए, ज़रा सा भी आप इधर से उधर नहीं हट सकते, क्योंकि उनको लगा कि शायद ये हमारी एक धार्मिक, एक हमारा मजहबी फर, फर, फरीज़ा है कि इसको हम बिल्कुल प्योर फॉर्म में रखें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ एक्सपेरिमेंट नहीं हुए होंगे, ऑब्वियसली कुछ लोगों ने यहाँ पे भी इंस्ट्रूमेंट्स में एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं, जैसे गिटार में और इन सब चीज़ों में भी classical music बजाया गया, तो एक्सपेरिमेंट्स यहाँ भी हुए। लेकिन आप किसी भी गुरु, किसी भी उस्ताद के पास जाएं, वहाँ जाके बैठें, तो उनका एम्फेसिस बहुत ज़्यादा यही होता है कि सुर की शुद्धता जो है वो आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है। वो ज़रूरी है, मैं मानता हूँ, सीखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका सुर जो है वो शुद्ध होना चाहिए। जब तक आपकी आवाज़ में आप सुरीले ना हो जाएं, आप आगे बढ़ ही नहीं सकते, वो ज़रूरी है। लेकिन यहाँ एक्सपेरिमेंट्स करने की गुंजाइश कम हुई, इसलिए हम लोगों ने मैं समझता हूँ ये मैं गलत भी हो सकता हूँ, आप लोग डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि classical music ज़्यादातर वो उस इलीट जगह पर ही रहा क्योंकि हमने उसमें एक्सपेरिमेंटेशन की कोई गुंजाइश नहीं रखी, हमने उसको बहुत ज़्यादा प्योर रखने की कोशिश की जबकि Pakistan में और दूसरी जगहों पे उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स और जिसे कहना चाहिए कि प्लेफुलनेस, you know playful. अब जैसे आप देखेंगे कि अभी Pakistan में जो एक्सपेरिमेंट रिसेंटली हुआ है, कोक स्टूडियो के जो म्यूज़िक वीडियोस बने, तो वो सारे के सारे वीडियोस जो हैं वो वो एक्सपेरिमेंट्स हैं, वो वो एक तरह से और और एक कोई जो पुरानी जॉनरास हैं, जो पुराने बंदिशें हैं, उनको एक तरह से आम लोगों तक पहुंचाने की एक कोशिश है और बहुत सक्सेसफुल कोशिश है। अब चाहे जो प्योरिस्ट्स हैं वो उससे अग्री करें या ना करें, वो एक अलग बात है, आ, लेकिन ये एक सवाल है, मुझे नहीं मालूम कि मैं सही कह रहा हूँ या नहीं, लेकिन ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि क्या आप उस अपने classical music को, अपने शास्त्रीय संगीत को बिल्कुल प्योर रखकर सिर्फ एक इलीट तबके तक ही रखना चाहते हैं, या आप उसमें थोड़े बहुत एमालगमेशन, थोड़ी बहुत एक्सपेरिमेंटेशन करके ज़्यादा पॉपुलर बनाना चाहेंगे। ये एक सवाल है हमारे कल्चर और आर्ट्स के लिए, और मैं समझता हूँ कि जो हमारा फ्यूचर है वो वो इसी पे डिपेंड करता है कि हमारा जो हमारी ट्रेडिशनल म्यूज़िक है वो कितनी आगे तक रहेगी, प्योर रह कर के ख़त्म हो जाएगी। बहुत से मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे फॉर्म्स रहे होंगे हमारे ट्रेडिशनल म्यूज़िक में जो ख़त्म हो चुके हैं, जो हमें मालूम भी नहीं है क्या थे, और शायद वो इसीलिए ख़त्म हो गए कि हमने उनको एक ख़ास तबके तक रखा और उनको सिर्फ प्योर फॉर्म में रखा, उसमें कोई एक्सपेरिमेंट, कोई किसी किस्म की तब्दीली। ये जो तब्दीली होती है, ये जो चेंज होता है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है किसी भी कल्चरल, किसी भी कल्चर के एवोल्यूशन के लिए या उसकी ग्रोथ के लिए या उसके सर्वाइवल के लिए। अगर आप तब्दीली के लिए खुले नहीं हैं, अगर आप चेंज के लिए अपने आप को ओपन नहीं करेंगे तो आपका कल्चर ख़त्म हो जाएगा, आप आप उसको बाकी नहीं रख पाएंगे। इसीलिए जो पॉपुलर कल्चर है हमारा, पॉपुलर कल्चर की सबसे दिलचस्प बात यही है कि वो हर वक्त बदलता रहता है। जो फिल्म म्यूज़िक है वो वो इसीलिए पॉपुलर होता है कि वो हर वक्त बदलता रहता है, उसमें हर वक्त नई चीज़ें आती रहती हैं, पुरानी चीज़ें ख़त्म होती रहती हैं। लेकिन शास्त्रीय संगीत को जानने पहचानने वाले लोग, अप्रिशिएट करने वाले लोग और कम से कम होते जा रहे हैं, क्योंकि हम उसमें चेंज करने की गुंजाइश नहीं रख रहे हैं, हम उसको हम उसमें कोई तब्दीली लाना नहीं चाहते हैं।
चेंज मुझे लगता है शास्त्रीय संगीत ख़त्म नहीं हो सकता। आप आप ये मत डरिए कि चेंज करने से वो ख़त्म हो जाएगा। ख़त्म कैसे हो सकता है? जो उसकी रूट्स हैं वो तो वहीं रहेंगी, जो सुर हैं वो तो अपनी जगह रहेंगे, जो हर एक राग के जो अलग अलग सुर जो डिफाइन किए गए हैं उसको तो आप चेंज नहीं, वो तो वो तो रहेंगे अपनी जगह पे। आप हमेशा, इसीलिए आप देखेंगे कि अब से 200 साल पहले, 300 साल पहले जो बंदिशें गाई जाती थी, जो लिखी गई, जो ओरल ट्रेडिशन से चली आ रही थी, और ख़ास तौर पे जो भातखंडे ने जो अपनी किताबों में उनको डॉक्यूमेंट किया, वो डॉक्यूमेंट करने के बाद वो तो भातखंडे साहब ने जो चीज़ें डॉक्यूमेंट की वो आज भी आप किताब उठा करके देख सकते हैं। उसके जो नोटेशंस बताए गए हैं कि इसको ऐसे गाना है, इसको इस सुर में गाना है और इसका ताल ये है और इसको यहाँ रुकना है, यहाँ पे इस तरह से सम पे आना है वगैरह वगैरह, जो उसकी जो डिस्क्राइब की गई है आप किताब से देख करके आज भी उसको पढ़ गा सकते हैं, उसको परफॉर्म कर सकते हैं। बल्कि बहुत से लोग तो जो तानसेन, मियाँ तानसेन ने जो बंदिशें लिखी थी उनको आज के ज़माने में उनकी बंदिशों को पढ़ के उन्होंने आज के ज़माने में पढ़ गाने की कोशिश की है और अमीर खुसरो की चीज़ों को भी गाने की कोशिश की है। तो संगीत की जो बेसिक जो रूट है वो ख़त्म नहीं हो सकती, वो ख़त्म नहीं वो तो रहेगी, लेकिन आप उसमें एक्सपेरिमेंट करके, मैं समझता हूँ कि हमारे classical म्यूज़िक की ख़ास बात यही है कि उसकी रूट अपनी जगह पे अटूट है, लेकिन उसके बाद वो बहुत ज़्यादा वास्ट है, उसके बाद वो गुंजाइश हमें देती है कि हम उसको जिस डायरेक्शन में ले जाना चाहें ले जा सकते हैं। जैसे वेस्टर्न म्यूज़िक में एक कॉन्सेप्ट होता है इम्प्रोवाइजेशन। इम्प्रोवाइजेशन का मतलब होता है कि एक बेसिक स्ट्रक्चर से आप शुरू करें और उसके बाद फिर आप जो साइकिल है, जो टाइम साइकिल है, जो रिदम, जो जो तो ताल है, उसके अंदर आप किसी भी डायरेक्शन में जा सकते हैं, आप किसी भी तरफ जा सकते हैं, as long as you come back to to the time cycle and as, as long as you remain within that, um, uh, within those notes. तो uh, ये सबसे अच्छी बात है हमारे शास्त्रीय संगीत की, इम्प्रोवाइजेशन का जो uh, जो पॉसिबिलिटीज़ हैं, uh, उस मैं समझता हूँ कि भारतीय संगीत इम्प्रोवाइजेशन में जितनी पॉसिबिलिटीज़ देता है वो बहुत कम ऐसे संगीत के दूसरे जॉनर्स होंगे। जैसे वेस्टर्न म्यूज़िक में जैज़ हमें इस तरह की पॉसिबिलिटीज़ देता है। इसी तरह से इसीलिए बहुत सारे लोगों ने एक्सपेरिमेंट्स भी किए वेस्टर्न म्यूज़िक और इंडियन म्यूज़िक के साथ या जैज़ के साथ, और उसमें नई नई चीज़ें निकाली और उसी से वो पॉपुलर हुआ। तो मैं समझता हूँ कि अगर हमारे संगीत को ज़िंदा रहना है, आगे बढ़ना है, तो उसमें एक्सपेरिमेंट्स बहुत ज़रूरी हैं। मैं समझता हूँ मैं बहुत कुछ बोल लिया, और अगर किसी के कोई सवाल हैं फिल्म के बारे में, अगर उन आपने ये फिल्म देखी है, अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो मैं I will be very happy to give you my replies whatever I I mean I am sure जो मैंने अभी तक बताया उसमें बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो पाई होंगी कि इस फिल्म की जो बैकग्राउंड थी, किस तरह से मैंने ये फिल्म बनाई, इसमें क्या-क्या मेहनत की। Um, ये एक बहुत ही रेयर अपॉर्चुनिटी थी मेरे लिए कि मैं Pakistan जा पाया और ये रिकॉर्ड कर पाया। और बल्कि एक इंडियन होने के नाते जो काम किया वो तो एक अलग चीज़ है। मुझे तो लोग ये भी बताते हैं कि ख़ुद Pakistan में उस वक्त तक शायद इस तरह का, इस तरह की डॉक्यूमेंटेशन का काम बहुत ही कम हुआ था और एक तरह से इस फिल्म ने बहुत सारे रास्ते खोले, बहुत सारे लोगों को पता चला कि Pakistan में इतनी अच्छी ट्रेडिशंस हैं म्यूज़िक की। और ख़ुद मेरी भी आंखें खुली, मेरे लिए भी, मेरे भी दरवाज़े और मेरे भी जो विज़न था वो बहुत वाइड हुआ इस फिल्म को बनाते वक्त। और मेरे लिए, मेरे अपने फिल्म मेकिंग के करियर में एक बहुत बड़ा आ, मैं समझता हूँ टर्निंग पॉइंट था ये। टर्निंग पॉइंट से ही मैंने <laughs> अपनी फिल्म का करियर शुरू किया था। एक टर्निंग पॉइंट एक टेलीविज़न प्रोग्राम था साइंस का जो मैंने 1990s में शुरू किया था, और उसके बाद फिर ये 2005 और 6 में ये दूसरा टर्निंग पॉइंट मैं समझता हूँ मेरे करियर का था। तो और इस तरह की फिल्में, और अभी हमारा एक प्लान ये है, मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये फिल्म 100 मिनट की है, लेकिन इस 100 मिनट की फिल्म को बनाने में तकरीबन 35-40 घंटे की रिकॉर्डिंग मैंने की थी, लोगों के इंटरव्यूज़ लिए थे और वो अभी तक रखे हुए हैं। मैं हमेशा ये सोचता था कि मैं इस फिल्म का एक सेकंड वर्जन या एक Khayal Darpan 2 बनाना चाहूँगा, लेकिन कुछ थोड़ी सी लापरवाही कहूँ या कि, कि मैं इसको कर नहीं पाया अभी तक। लेकिन वो सारा मटेरियल मेरे पास है और मैं उसको, मैं उसको लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं, पब्लिकली दिखाना चाहता हूं। तो मेरा एक ये प्लान है कि मैं एक पूरा सारे मटेरियल का एक, एक इंटरनेट कोर्स, ई कोर्स बनाना चाहता हूँ, जिसको तो जो मेरे पास मटेरियल है उसका, उसका मैं एक ऑनलाइन डेटाबेस बनाना चाहता हूँ, एक ऑनलाइन आर्काइव जिसमें ये सारे इंटरव्यूज़ और सारी रिकॉर्डिंग्स जो मैंने बनाई थी उन सबको मैं अवेलेबल का लोगों को दिखाऊं, लोग देख पाएँ। और ख़ास तौर पर जो स्टूडेंट्स हैं, जो तालिब इल्म हैं, साउथ एशियन म्यूज़िक की हिस्ट्री जो पढ़ना चाहते हैं या देखना चाहते हैं, वो इससे फ़ायदा उठा पाएँ। हमारी एक दोस्त मीरा हाशमी अभी इस वक्त ऑनलाइन है और उन्होंने मुझसे ये सवाल पूछा है कि if you were to make this film uh, again, would there be a difference, and uh, how would you, how would you, um, you know, what do you think of the, uh, of, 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 you know, how would you make this film today?
कहना मुश्किल है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें 2005 में जो मैंने 2005 में जो मैंने लोगों के, बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड किए, उसमें से शायद कुछ लोग अब हमारे साथ नहीं रहे हैं। आ, आ, कुछ हैं अभी। और मिसाल के तौर पे मैं बहुत खुशकिस्मत था कि ghulam hasan shagan साहब जो lahore में, मैं समझता हूँ जो Pakistan के एक बहुत बड़े स्टॉलवर्ट, एक बहुत बड़े माइस्ट्रो <laughs> जिसे कहना चाहिए, को मैं रिकॉर्ड कर पाया जब मैं Pakistan में था। और मैं fateh ali khan साहब, उस्ताद fateh ali khan साहब जो पटियाला घराने के हैं, उनको मैं रिकॉर्ड कर पाया। ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी खुशकिस्मती थी। नुसरत fateh ali khan साहब तो उस वक्त तक हयात नहीं थे, और भी कुछ लोगों को मैं रिकॉर्ड कर पाया। तो वक्त के साथ चीज़ें बदलती हैं। मैं Pakistan उसके बाद जा जा नहीं पाया, तो अभी मुझे नहीं मालूम कि किस तरह की सिचुएशन है, लेकिन शायद अब अगर मैं जाऊं तो हो सकता है कि बहुत से जो उस वक्त जो यंग लोग थे वो अब और ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हो गए हों और वो शायद उनके कुछ और एक्सपीरियंसेस हों जो वो मुझसे मुझसे शेयर कर पाएँ। फॉर एग्जांपल, एक बहुत बड़ा जो फ़र्क जो जो Pakistan के म्यूज़िक वर्ल्ड में जो बहुत बड़ा रेवोल्यूशन आया है वो कोक स्टूडियो है। तो ऑब्वियसली शायद मैं कोक स्टूडियो में क्या हुआ और उन्होंने किस तरह से शास्त्रीय संगीत, classical music को एक तरह से एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश के बारे में मैं कुछ बात कर पाऊँ उस फिल्म में। मैंने सुना है कि किसी ने अभी एक documentary film बनाई है जो कोक स्टूडियो का पूरा प्रोसेस था उसके बारे में। तो इस तरह की चीज़ें हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि मेरा एक्चुअली आइडिया ये था कि एक ऐसी फिल्म हो जिसमें दोनों तरफ के लोग, Pakistan के भी, इंडिया के भी, शायद बांग्लादेश के भी। मुझे बहुत से कुछ लोगों ने शिकायत की कि आपने बांग्लादेश को क्यों नहीं इस फिल्म में शामिल किया, क्योंकि वो भी इस पूरे प्रोसेस का हिस्सा था, तो शायद मैं उसको भी कर पाता। हमने इस फिल्म को बनाने के बाद 2008 में एक कॉन्फ्रेंस की थी Delhi में, जिसका टाइटल था hindustani music and partition, और उसमें वो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी। उसमें मैंने बहुत सारे लोगों को बुलाया। उसमें raza kazim साहब भी आप आए और karachi से उस्ताद naseeruddin saami साहब आप आए, फिर पाक और बांग्लादेश से भी एक शास्त्रीय संगीत कार आप आए, मैं अभी उनका नाम भूल रहा हूँ। तो इस तरह से वो साउथ एशियन एक तरह से कॉन्फ्रेंस थी, उसमें कई लोग आए, म्यूज़िक के बारे में बात भी हुई।
तो इस तरह ये सारा मटेरियल मेरे पास है, वो पूरी कॉन्फ्रेंस को मैंने रिकॉर्ड किया था वीडियो पर, तो वो कॉन्फ्रेंस और फिर जो बाकी जो मटेरियल है वो मैं उसको अवेलेबल करना चाहूँगा। अभी हमारी एक दोस्त जहरा साबरी पूछ रही हैं कनाडा से कि ये जो मटेरियल आपके पास है ये it will be really great if if it is available and we will all be able to make use of it. तो डेफिनेटली मैं समझता हूँ कि मैं इसका आप सब लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ ताकि सब इससे फ़ायदा उठा पाएँ, यही इसका मकसद था। आ, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि एक documentary filmmaker ख़ास तौर पे जो इंडिपेंडेंट काम करता हो उसके लिए आ, हमेशा फिल्म बनाने के लिए रिसोर्सेज की तलाश <laughs> रहती है और किस तरह से उसकी सपोर्ट मिल पाए, कुछ फंडिंग मिल पाए, तो उसके लिए हम कोशिश करते रहते हैं। तो मैं चाहूँगा कि इस तरह का और काम किया जाए और उसके लिए हमें कहीं से दूसरी जगहों से सपोर्ट भी मिले और सब मिल करके हम अपने हेरिटेज को प्रिजर्व कर पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा पाएँ। और ख़ास तौर पे मेरा ये एक एक, एक अपील है कि जो हमारी नई जनरेशन है वो कमर्शियल जो वर्ल्ड है, जिस तरह की चीज़ें चल रही हैं, चाहे वो बॉलीवुड हो या Pakistan के पॉपुलर सिनेमा या जो भी हो, उसके अलावा जो हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें हैं उसकी तरफ भी अपनी नज़र ले जाएं और ख़ास तौर पे वो उन चीज़ों को प्रिजर्व करें और सीखें। ये भी एक बहुत अहम चीज़ है कि जो आज की नई जनरेशन है वो आ, आ, वो वो इसको सीख पाएँ। एक हमारी दोस्त हैं भावना तनेजा, जिन्होंने मुझसे सवाल पूछा है कि आप इस फिल्म की फंडिंग को कैसे आ, मिल पाई। तो मैं वाकई आपको बताऊं कि इस फिल्म की कोई फंडिंग नहीं थी। मुझे एक फेलोशिप मिली थी Pakistan जाने के लिए। ये एक ऑर्गेनाइजेशन थी एशियन स्कॉलरशिप फाउंडेशन, जो थाईलैंड, बैंकॉक थाईलैंड में थी, और वो फंड करते हैं विद इन एशिया रिसर्च कि आप अगर अपने कंट्री से किसी दूसरे एशियन कंट्री में जाना चाहें तो वो आपको सपोर्ट करते हैं कि आप वहाँ जाएं, वहाँ रहें छः सात महीने और वहाँ पर रिसर्च करके वापस आएँ और एक रिपोर्ट लिख करके दें। तो एक्चुअली काम सिर्फ यही करना है कि वहाँ छः महीने रह करके आठ महीने और एक रिपोर्ट लिख करके देनी थी। ये तो बहुत आसान काम है, या कम से कम आपको वहाँ पर वक्त गुजारना है। लेकिन मैं क्योंकि एक filmmaker हूँ तो मैंने कहा कि मैं रिपोर्ट तो लिख दूंगा लेकिन मैं एक फिल्म बनाना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा भाई फिल्म के लिए हम कुछ नहीं कर सकते, हम तो सिर्फ आपकी रिसर्च को सपोर्ट कर सकते हैं। So basically out of that research support I managed to make a whole film, which is something you know very remarkable I would say, क्योंकि फिल्म बनाना जैसा कि आपको मालूम है कि वो इतना आसान नहीं है। मेरे लिए सिर्फ एक एडवांटेज ये थी कि मेरे पास एक एक कैमरा था पुराना, एक डीवी कैमरा, आज तो उस टेक्नोलॉजी को कोई इस्तेमाल भी नहीं करता है, आज तो हाई डेफिनेशन आ गया है, लेकिन फिर भी वो मैंने किया। तो वो कैमरा मैं लेकर के गया और इंडिया से Pakistan जाना, कैमरा, ट्राइपॉड और ये सारी चीज़ें, और अकेले, और वहाँ जा कर के वो शूटिंग करना, ये सारी चीज़ें आसान नहीं था। तो मैंने किया और मुझे बहुत से लोग डराते थे, आज भी लोग डरते हैं। हमारी सिचुएशन जिस तरह की है, लोग कहते हैं कि अरे इंडिया से Pakistan जाना, ये तो पता नहीं क्या हो जाएगा, आप कैसे चले गए, ये तो बहुत ख़तरनाक चीज़ है, आपके साथ ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सारी चीज़ें हैं। आज भी लोग डरते हैं, लेकिन मैंने सोचा कि अगर हम डरते ही रहे, अगर हम अपने दरवाजे बंद किए रखा तो कुछ तरक्की नहीं होने वाली है और हम एक दूसरे के बारे में जान नहीं पाएंगे। तो एक तरह से मैंने एक रिस्क भी लिया, ये फिल्म एक बहुत बड़ी रिस्क है। और इसके बारे में मैं एक बात और कहूँगा जो बहुत ही फ्रैंकली मैं कहना चाहूँगा कि इंडिया में जब मैं ये फिल्म दिखाता हूँ तो बहुत सारे लोग अप्रिशिएट करते हैं इस फिल्म को, बहुत अच्छा समझते हैं, लेकिन उनके दिल में एक ये भी ख्याल आता है, अच्छा तो ये आदमी Pakistan गया, मुसलमान है, ठीक है, इसके लिए तो जाना बहुत आसान रहा होगा, वहाँ जाके शूटिंग करके आ गया, इसके अपने भाई हैं, ये है, इस तरह से लोग सोचते हैं। बल्कि मुझे कुछ लोगों ने ये भी कहा इंडिया में कि अरे आप वहाँ होके आए हैं, ज़रा हमारा भी थोड़ा कनेक्शन बना दीजिए, हम भी लोगों से मिलना चाहते हैं Pakistan में। तो मैंने कहा भाई मेरे, आप मेरे थ्रू क्यों जाना चाहते हैं, आप खुद जाइए। Just because I am a Muslim you think that I am a channel for you to go to Pakistan. तो ये ये एक तरह का रिस्क था जो मैंने लिया कि as an Indian Muslim going to Pakistan and making a film like this and coming back and doing this, but I did this and I think it it paid well in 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 many ways. तो ये मैं समझता हूँ कि इस फिल्म की बैकग्राउंड थी और मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी टाइम भी हो गया है, एक घंटे का टाइम हम लोगों ने सोचा था, एक घंटे से थोड़ा ज़्यादा होता जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस Facebook Live में आ, मेरे साथ रहे और आप लोगों ने ये देखा। आ, इसके अलावा भी अगर आपके पास कभी भी सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आ, और ये फिल्म मैंने अभी फ्रीली इंटरनेट पर अवेलेबल नहीं की है क्योंकि मैं समझता हूँ कि हर चीज़ फ्री नहीं होनी चाहिए दुनिया में। कुछ चीज़ें ऐसी भी होनी चाहिए जो आप, जिसके लिए आप थोड़ी मेहनत करें या थोड़ा कुछ आ, कुछ खर्च करें या कुछ अपना कुछ मेहनत करके उसको हासिल करें। ये एक बहुत अजीब सी आदत हो गई है हम लोगों की इंटरनेट पे कि हर चीज़ हमें लगता है फ्री में मिल जाएगी, तो हम वो फ्री की चीज़ें ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो ये एक दो तीन दिन के लिए मैंने ये ये फिल्म फ्री आप लोगों के लिए अवेलेबल की। बहुत अच्छी बात है कि आप लोगों ने देखी, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप लोग ऐसी आदत और ऐसी सिचुएशन बनाएँ कि जो इंडिपेंडेंट फ़िल्म मेकर्स जो लोग काम कर रहे हैं, जो अपनी एफर्ट लगा के काम कर रहे हैं, उनको उसका कुछ मुआवजा भी मिले, उनको उसका कुछ कॉम्पनसेशन भी मिले, क्योंकि आप उनके काम को देख रहे हैं तो आप इंजॉय कर रहे हैं, आप उससे कुछ सीख रहे हैं तो आप उस को सपोर्ट भी करें। तो मैं ये कहूँगा कि ये फ़िल्म मैं विमियो पर या कहीं पे भी मैं डाल, डालूँगा, लेकिन एक लिमिटेशन के साथ डालूँगा और मैं चाहूँगा कि जो लोग भी इसको देखना चाहें, कुछ कंट्रीब्यूट करें जो भी उनकी मर्ज़ी हो, जो भी जैसा भी चाहें, और इस फ़िल्म को अप्रिशिएट करें और देखें। और इस फ़िल्म के डीवीडीज़ भी हैं मेरे पास, अगर कोई चाहे तो मैं उनको डीवीडीज़ भी भेज सकता हूँ। वैसे आजकल डीवीडीज़ की टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा चलती नहीं है। हाँ हमारे एक दोस्त कह रहे हैं कि वीडियो ऑन डिमांड कर सकते हैं। मुझे मालूम है, वो मैंने ट्राई किया है, वो थोड़ा सा महँगा है विमियो पे। मतलब जितना मैं उसको, जितना पैसा मैं विमियो को दूँगा शायद उतना <laughs> वापस नहीं मिलेगा। वो एक ज़्यादा वॉल्यूम की फ़िल्में अगर हों, हम लोग एक मेहनत का, अभी हम लोग एक प्लान बना रहे हैं कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जिस तरह से नेटफ्लिक्स या प्राइम वीडियो होता है, इसी तरह का एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो जो इंडिपेंडेंट फ़िल्म मेकर्स या documentary film मेकर्स जहाँ अपनी फ़िल्में रख सकें और वहाँ पे लोग फ़िल्म देखें और कुछ थोड़ा कंट्रीब्यूट करें और उसके ज़रिए इस इस तरह की फ़िल्मों को देखा जाए। क्योंकि आपको मालूम है कि नेटफ्लिक्स या प्राइम वीडियो तो बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो छोटे मोटे documentary film मेकर्स को इतना ज़्यादा वो वहाँ तक पहुँचना मुश्किल है हम जैसे लोगों के लिए। तो इसलिए हम क्यों किसी बड़ी कॉरपोरेशन या बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर डिपेंड करें? मैं समझता हूँ इवन यूट्यूब जो है वो एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, वो हमारे कंटेंट को से पैसा कमाती है, लेकिन वो उतना ज़्यादा शेयर नहीं करती इंडिपेंडेंट फ़िल्म मेकर्स के साथ। तो मुझे मेरा बहुत मेरा बहुत झगड़ा है इन सारी बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस के साथ, जो जहाँ पे जो डेफिनेटली वो हेल्प करते हैं हमारे कंटेंट को आगे बढ़ाने में, हमारे कंटेंट को पॉपुलराइज करने में, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो एक्सप्लॉइट भी करते हैं एक तरह से। आ, मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ कि कोई एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन या एक बड़ी कॉरपोरेशन पूरी दुनिया पे कब्ज़ा करे। इसलिए हम चाहते हैं कि छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशंस को आप लोग सपोर्ट करें, छोटे इंडिपेंडेंट फ़िल्म मेकर्स को सपोर्ट करें। और ये जो प्रतिरोध का सिनेमा या सिनेमा ऑफ़ रेजिस्टेंस जो हम लोगों का एक ग्रुप है, जिसमें बहुत सारे लोग शामिल हैं, संजय जोशी हैं और दूसरे लोग हैं, उन सब का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने इस ये मौका दिया कि फ़िल्म दिखाने का और ये टॉक करने का। तो ये ऑर्गेनाइजेशन या ये एक ग्रुप है जो इंडिपेंडेंट सिनेमा को प्रमोट कर रहा है, छोटे छोटे शहरों में, गाँव में ले जाकर के फ़िल्में दिखाते हैं और छोटे छोटे ग्रुप्स में दिखाते हैं और ऐसी ऐसी जगहों पे दिखाते हैं जहाँ पे लोगों ने डॉक्यूमेंट्री नाम का नाम भी नहीं सुना है। और ये मूवमेंट है जो मैं समझता हूँ कि पूरे साउथ एशिया में, इंडिया, Pakistan, बांग्लादेश, नेपाल, हर जगह होना चाहिए। हर जगह के लोग इंडिपेंडेंट सिनेमा, इंडिपेंडेंट डॉक्यूमेंट्रीज देखें और उसको प्रमोट करें और पायरेसी से बचें, पायरेसी ना करें। पायरेसी का मतलब ये होता है कि आप किसी का कंटेंट ले करके और उससे पैसा कमाएँ। आप कंटेंट को प्रमोट कर सकते हैं, लेकिन अगर उससे पैसा कमा रहे हैं तो वो पैसा वापस उस कंटेंट क्रिएटर को जाना चाहिए, उस आर्टिस्ट तक जाना चाहिए। बल्कि मैंने तो ये भी कहा कि ये जो Khayal Darpan है, मैंने शुरू में इसके कुछ डीवीडीज़ बेचने की कोशिश की, कुछ बेच बेचे भी थे और मैंने ये कहा कि इससे जो पैसा मैं कमाऊंगा, मैं चाहता हूँ कि वो पैसा जो हमारे म्यूजिशियंस हैं, जो इस फिल्म में फीचर्ड हैं, उनके साथ मैं शेयर करूँ। लेकिन वो बहुत कम पैसा मैं कमा पाया, क्योंकि मैं एक मार्केटिंग में मैं बहुत एक्सपर्ट नहीं हूँ। मैं एक फ़िल्में बना सकता हूँ, लेकिन मार्केटिंग मेरा काम नहीं है। और कोशिश की, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक हमने फ़िल्म फेस्टिवल्स में या बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस में इसको हमने फ़िल्म को दिखाया और उम्मीद है कि आगे भी दिखाते रहेंगे। तो अब मैं इस टॉक को यहाँ पे रोकना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी है, हम एक घंटे से आगे बढ़ चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का और फिर मिलेंगे। और ये जो पेज है जहाँ पर आप ये देख रहे हैं प्रतिरोध का सिनेमा या सिनेमा ऑफ रेजिस्टेंस, इसमें आप दोबारा वापस आइए, क्योंकि इसमें ये जो कोविड नाइन्टीन के दौरान जो ये एक लॉकडाउन चल रहा है, इस लॉकडाउन में और भी फिल्में दिखाई जाएंगी, ताकि आप लोग जो अपने घरों में हैं, घर में बैठे हुए और तरह तरह की फिल्में देखें, इंडिपेंडेंट सिनेमा देखें और इसको आगे प्रमोट करें। तो वापस ज़रूर आइएगा इस पर और इसको लाइक कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं वगैरह। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का।